नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand बोर्ड दसवीं बारहवीं के नतीजे आज अढ़ाई बजे होगा जारी। मंगलवार 21 जून को Jharkhand बोर्ड के मैट्रिक और इंटर विज्ञान संकाय का रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। मंगलवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो दोपहर अढ़ाई बजे रिजल्ट जारी करेंगे। इसके बाद इसी माह तक विज्ञान के कॉमर्स और आर्ट्स संकाय का भी रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे। इसकी सूचना Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक के सचिव महीप कुमार सिंह ने दी है। उन्होंने बताया है कि Jharkhand एकेडमिक काउंसिल पहले से ही 30 जून तक रिजल्ट जारी करने की बात कह रही थी। अब परिणाम घोषित करने की सारी तैयारी कर ली गई है। मंगलवार को परिणाम घोषित कर दिए जाएंगे। बता दें, जैक दसवीं और बारहवीं के परिणाम की घोषणा होने के बाद स्टूडेंट ऑफिशियल वेबसाइट पर रिजल्ट चेक कर सकते हैं। जैक रिजल्ट डॉट कॉम या JAC dot Jharkhand dot G O V dot in पर रिजल्ट चेक कर सकते हैं। Jharkhand में मानसून सक्रिय है। रांची समेत कई जिलों में अच्छी बारिश हुई है। संथाल परगना के आसपास के जिलों में मानसून का अच्छा असर रहा। इसके साथ ही Jharkhand में मौसम विभाग केंद्र की ओर से 22 जून को बारिश का पूर्वानुमान लगाया गया है। साथ ही वज्रपात की आशंका जताई गई है। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान किया है कि 21 जून को राज्य के कई हिस्सों में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होगी। राज्य के उत्तरी तथा दक्षिणी भागों में कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। वहीं 22 जून को करीब करीब पूरे राज्य में 22 और 23 जून को कहीं-कहीं वज्रपात भी हो सकती है। Jharkhand के सरकारी स्कूलों के बच्चों का बदला ड्रेस कोड। अब सरकारी स्कूलों के भवनों के बाद बच्चों को मिलने वाली पोशाक भी हरी होगी। सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले कक्षा छः से बारहवीं तक के छात्रों का पैंट हरा तथा शर्ट सफ़ेद और हरा रंग का होगा। वहीं छात्राओं को मिलने वाली पोशाक में सलवार हरा तथा सूट सफ़ेद और हरा रंग का होगा। दुपट्टा भी हरा रंग का ही होगा। Jharkhand शिक्षा परियोजना परिषद ने इसे लेकर प्रस्ताव दिया था, जिस पर स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो ने अपनी स्वीकृति दे दी है। हालांकि कक्षा एक से पाँच तक के छात्रों को नेवी ब्लू रंग का पैंट तथा गुलाबी रंग का शर्ट दिया जाएगा। टाई का रंग भी नेवी ब्लू होगा। भारत बंद का Jharkhand में आंशिक असर। सेना में भर्ती के लिए केंद्र सरकार की Agneepath योजना के विरोध में बुलाए गए भारत बंद का Jharkhand में आंशिक असर देखा गया। रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड व चौक चौराहे पर सुरक्षा के प्रबंध किए गए। वैसे दुकानें खुली है, बाजार भी लगे हैं, वाहन भी चल रहे हैं। हालांकि लंबी दूरी की बसें एहतियातन नहीं चल रही। पुलिस अलर्ट मोड में है। बता दें, गिरिडीह में भारत बंद को लेकर पुलिस अलर्ट है। रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड से लेकर तमाम चौक चौराहों पर पुलिस के जवानों की तैनाती की गई है।
Jharkhand में बढ़ रहा कोरोना, स्कूल, कॉलेज, कोचिंग के लिए नई गाइडलाइन जारी। Jharkhand में एक बार फिर कोरोना संक्रमण तेजी से पांव पसारने लगा है। लगभग सभी जिलों में अब कोरोना संक्रमित मरीज मिलने लगे हैं। Jharkhand सरकार ने खतरे की आशंका को देखते हुए एक बार फिर स्कूल, कॉलेज, कोचिंग और अन्य शिक्षण संस्थानों के लिए आदेश जारी किया है। बता दें, Jharkhand में सभी बंद जगहों, बसों, कार्यालयों में अब मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। इस संबंध में सरकार ने आदेश भी जारी कर कहा है कि सभी स्कूलों एवं कोचिंग सेंटरों को केंद्र सरकार की ओर से पूर्व में जारी गाइडलाइन के अनुसार खोलना होगा। छात्र मास्क लगाकर शारीरिक दूरी का पालन करते हुए कक्षा में आएंगे। Ranchi शहर के छह थाना क्षेत्रों से हटा धारा 144। Ranchi हिंसा मामले के बाद धीरे धीरे स्थिति सामान्य होने पर जिला प्रशासन ने शहर के छह थाना क्षेत्र से धारा 144 को सोमवार को हटा लिया है। निषेधाज्ञा खत्म होने के बाद अब शहर की सड़कों पर चहल पहल दिखेगी। अब तक धारा 144 वाले क्षेत्रों में पाँच घंटे की छूट दी गई थी। बता दें, धारा 144 हटाने का आदेश सदर एसडीपीओ दीपक दुबे की ओर से जारी हुआ है। Agneepath योजना का रिटायर ब्रिगेडियर और कर्नल ने गिनाए लाभ। केंद्र की Agneepath योजना का विरोध कई राज्यों में हो रहा है। सोमवार को Ranchi के सैनिक भर्ती कार्यालय में पूर्व सैनिक ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन कर केंद्र सरकार की Agneepath योजना के फायदे गिनाए। इस मौके पर रिटायर ब्रिगेडियर बीजी पाठक ने बताया कि पहले जिले में नियुक्तियां होती थी, कई बार गांव और पिछड़े इलाके से लोग भर्ती में नहीं पहुंच पाते थे। इस बार ब्लॉक लेवल पर भर्ती कराने की कोशिश होगी। वहीं रिटायर्ड ब्रिगेडियर निरंजन कुमार ने एक सवाल के जवाब में यह भी कहा कि जो लोग इस विरोध में शामिल हैं उन्हें सेना में आने में परेशानी हो सकती है। अगर पुलिस वेरिफिकेशन में उनके खिलाफ इस तरह के मामले आए तो उनकी नियुक्तियां नहीं हो सकेगी। सीएम Hemant ने कांग्रेस प्रत्याशी के पक्ष में मांगे वोट। Ranchi के मांडर विधानसभा उपचुनाव का प्रचार प्रसार मंगलवार की शाम को थम जाएगा। इससे पूर्व सोमवार को सीएम Hemant सोरेन ने चान्हो और लापुंग क्षेत्र में चुनावी सभा कर कांग्रेस प्रत्याशी शिल्पी नेहा तिर्की के पक्ष में वोट मांगे। इस दौरान उन्होंने क्षेत्र की मतदाताओं से विपक्षी पार्टियों से सावधान रहने की अपील करते हुए कहा कि भाजपा की साजिश से डरने वाले नहीं हैं, शुरू से संघर्ष किए हैं और अब भी संघर्ष के लिए तैयार हैं। कोरोना की नई गाइडलाइन जारी। कोरोना की रोकथाम को लेकर Jharkhand सरकार ने नई गाइडलाइन जारी की है। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह के हस्ताक्षर से जारी इस गाइडलाइन के तहत जिला प्रशासन को इसका पालन सुनिश्चित कराने का निर्देश जारी किया गया है। यह आदेश अगले आदेश तक जारी रहेगा। वहीं इस गाइडलाइन का उल्लंघन करने वालों पर कानूनी कार्रवाई की जा सकती है। बता दें, बंद जगह, कार्यस्थलों और सार्वजनिक परिवहन के दौरान फेस कवर या मास्क पहनना अनिवार्य है। वहीं स्कूल और कोचिंग संस्थान स्वास्थ्य और सुरक्षा प्रोटोकॉल के लिए एसओपी दिशा निर्देश का पालन करेंगे।
महिला हॉकी खिलाड़ियों का सीएम ने बढ़ाया हौसला। सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि यह हम सभी के लिए गर्व की बात है कि हमारे राज्य की बच्चियाँ खेल की दुनिया में बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है। वे अपने प्रदर्शन से राज्य और देश का नाम दुनिया में रोशन कर रही हैं। हमें अपने खिलाड़ियों पर नाज है। ये बातें उन्होंने शिष्टाचार मुलाकात करने आई महिला हॉकी खिलाड़ियों से बातचीत के क्रम में कही। हॉकी की इन प्रतिभावान बच्चियों का चयन अमेरिका में आयोजित होने वाले तीन सप्ताह के खेल और सांस्कृतिक आदान प्रदान कार्यक्रम के लिए हुआ है। बता दें, मुख्यमंत्री ने इन पाँचों हॉकी खिलाड़ियों को शुभकामनाएँ देते हुए भविष्य में बेहतर प्रदर्शन करने की उम्मीद जताई। धनबाद स्टेशन के सभी प्रवेश मार्ग पर लगा बैरिकेडिंग। Agneepath योजना के विरोध में हो रहे प्रदर्शन को देखते हुए धनबाद स्टेशन की सुरक्षा बढ़ा दी गई है। स्टेशन में प्रवेश करने वाले सभी रास्तों पर बैरिकेडिंग की गई है। बैरिकेडिंग में से एक बार में एक ही यात्री अंदर जा आ सकेंगे। बैरिकेडिंग स्थल पर सुरक्षा के पुख्ता व्यवस्था की गई है। वहीं स्टेशन के अंदर सुरक्षा व गश्त बढ़ा दी गई है। स्टेशन आने वाले लोगों पर विशेष नजर रखी जा रही है। इसके अलावा स्टेशन की लगभग सभी दुकानों को बंद करा दिया गया है। वहीं यात्रियों की सुविधा के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किए गए हैं, जिस पर फोन कर ट्रेन से संबंधित जानकारी भी ली जा सकती है। राज्यपाल से मिले सीएम हेमंत सोरेन। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कल राज्यपाल रमेश बैस से मुलाकात की, जहां उन दोनों के बीच पाँच विश्वविद्यालय में कुलपति और दो विश्वविद्यालय में प्रति कुलपति की नियुक्ति को लेकर चर्चा हुई। इसके अलावा राज्य की विकास को लेकर भी चर्चा हुई। दोनों के बीच लगभग एक घंटे तक बातचीत चलती रही। सीएम ने उन्हें राज्य सरकार के विकास कार्यक्रमों व विधि व्यवस्था को प्रभावी बनाने के लिए किए जा रहे प्रयास की भी जानकारी दी। देवघर एयरपोर्ट सौर ऊर्जा से होगा रोशन। जलवायु परिवर्तन के खतरे को देखते हुए सरकार एनर्जी ट्रांजिशन पर जोर दे रही है। ऐसे में रिन्यूएबल एनर्जी के रूप में सौर ऊर्जा का व्यापक स्तर पर प्रयोग देश में बढ़ाया जा रहा है। गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और Jharkhand जैसे राज्यों में सौर ऊर्जा का प्रयोग न सिर्फ घरों और कार्यालयों को रोशन करने में हो रहा है, बल्कि यहाँ खेती कार्यों में भी सौर ऊर्जा का उपयोग बढ़ाया जा रहा है। बता दें, विश्व पर्यावरण के दिवस पर यह घोषणा की गई है कि ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को कम करने के लिए इंदिरा गांधी एयरपोर्ट पर ई व्हीकल की संख्या बढ़ाई जाएगी। 22 बैटरी संचालित गाड़ियों को उपयोग में लाने की घोषणा हुई है। भारत बंद का गुमला में नहीं दिखा असर। केंद्र सरकार के Agneepath योजना के विरोध में आहूत भारत बंद को गुमला में कोई असर नहीं देखा गया। जिले के सभी बारह प्रखंडों में दुकानें खुली रही, वाहनों का परिचालन हुआ, सिर्फ स्कूल बंद रही, पुलिस गश्ती करते नजर आई। गुमला एसपी डॉक्टर एहतेशाम वकारिब और सदर थानेदार मनोज कुमार खुद डंडा लेकर सड़क पर उतरे।
शहर की सड़कों पर गश्ती किया। जगह जगह पर पुलिस बल तैनात किया गया था। बता दें, पोकलो रेलवे स्टेशन के समीप व रेलवे पटरी की सुरक्षा को लेकर जगह जगह पुलिस बल तैनात किया गया था। बंद के दौरान कहीं से अप्रिय घटना की सूचना नहीं है। dumka की दुलार मरांडी का भारतीय महिला फुटबॉल टीम में चयन। dumka की दुलार मरांडी का चयन भारतीय महिला फुटबॉल टीम में हुआ है। वो स्वीडन में होने वाली मैत्री मैच में भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी। वह रविवार की देर रात भारतीय टीम के साथ स्वीडन रवाना हो गई। बता दें, ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने पुणे में 13 से 19 जून तक आयोजित भारतीय सीनियर महिला फुटबॉल टीम कोचिंग कैंप के बाद 20 से 28 जून तक स्वीडन में आयोजित तीन देशों की मैत्री मैच के लिए दुलार मरांडी का चयन किया है। झामुमो का आरोप, गंगोत्री कुजूर ने छिपाई जानकारी। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के केंद्रीय सदस्य सुप्रियो भट्टाचार्य ने सोमवार को मांडर विधानसभा उपचुनाव में भाजपा प्रत्याशी गंगोत्री कुजूर पर आरोप लगाया है कि उन्होंने चुनावी शपथ पत्र में मिट्टी चुराने के कारण उन पर 22 जुलाई 2020 को दर्ज मुकदमे की जानकारी नहीं दी है। उन्होंने इससे संबंधित प्राथमिकी की प्रति दिखाते हुए कहा कि निर्वाचन आयोग को इस पर संज्ञान लेनी चाहिए। बता दें, झामुमो नेता ने रविवार को मांडर में नेता असदुद्दीन ओवैसी की चुनावी सभा पर सवाल उठाते हुए कहा कि ओवैसी यह स्पष्ट करे कि वे किसके समर्थक में सभा करने आए थे, उन्हें जानकारी सार्वजनिक करना चाहिए। विधायक ढुल्लू महतो पर बेनामी संपत्ति रखने का आरोप। Jharkhand हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत में बाघमारा विधायक ढुल्लू महतो की आय से अधिक संपत्ति की जांच की मांग वाली याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने सरकार व इनकम टैक्स से जवाब मांगा है। अदालत ने सरकार से कहा है कि विधायक के खिलाफ दर्ज आपराधिक मामलों की जानकारी शपथ पत्र के माध्यम से अदालत में दाखिल करे। अदालत ने इस मामले की सुनवाई दो सप्ताह बाद निर्धारित की है। अब इसकी सुनवाई एमपी एमएलए पर दर्ज मामलों के दाखिल जनहित याचिका के साथ होगी। पीएम मोदी को हिटलर बताने पर बवाल। पूर्व केंद्रीय मंत्री और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता सुबोध कांत सहाय ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर एक विवादित बयान दिया है। सोमवार को नई दिल्ली के जंतर मंतर पर भीड़ को संबोधित करते हुए सहाय ने मोदी की तुलना जर्मन तानाशाह हिटलर से की और यहाँ तक कह दिया कि हिटलर की राह चलेगा तो हिटलर की तरह मरेगा मोदी। इस टिप्पणी पर कांग्रेस की चारों ओर फजीहत हो रही है। हालाँकि अभी तक कांग्रेस से कोई अधिकृत प्रतिक्रिया नहीं आई है। चुनाव आयोग ने 111 दलों की मान्यता की रद्द। भारत निर्वाचन आयोग ने Jharkhand के राजनीतिक दल Jharkhand वनांचल कांग्रेस सहित 111 दलों की मान्यता रद्द कर दी है। आयोग ने 111 आंतरिक पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों को सूची से हटा दिया है।
आयोग ने अड़तीस अन्य पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों को नोटिस भी जारी किया है। कहा गया है कि यदि पंजीकृत गैर मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल जो पूर्व में यदि निर्वाचन में शामिल हुए हैं तो वे निर्वाचन में व्यय का प्रतिवेदन निर्धारित तिथि तक समर्पित कर दे। गर्भवती को नियुक्ति से नहीं कर सकते मना, Jharkhand high court. Jharkhand high court के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत ने गर्भावस्था के दौरान एक महिला को योगदान नहीं दिए जाने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने कहा कि प्रार्थी 22 जून को एनटीपीसी चतरा कार्यालय में योगदान देंगी। एनटीपीसी उनके योगदान को स्वीकृत कर इसकी जानकारी कोर्ट को उपलब्ध कराएगा। मामले की अगली सुनवाई 30 जून को होगी। इस संबंध में डॉक्टर सत्या दत्त की ओर से हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। रांची डीसी छवि रंजन पर पचास हजार का जुर्माना। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस एस चंद्रशेखर और जस्टिस रत्नागर भेगरा की अदालत में बड़ा घाघरा में अपोलो चेन्नई अस्पताल को जमीन देने के विवाद को लेकर स्वतः संज्ञान से दर्ज मामले में सोमवार को सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने रांची उपायुक्त छवि रंजन की ओर से जवाब दाखिल नहीं किए जाने पर कड़ी नाराजगी जताई। इसके बाद उन पर पचास हजार रुपये का जुर्माना लगाया है। अदालत ने जुर्माने की राशि हाई कोर्ट विधिक सेवा प्राधिकार में जमा करने का निर्देश दिया। उक्त राशि की जमा रसीद की छाया प्रति के साथ ही उपायुक्त की ओर से कोर्ट में जवाब दाखिल किया जा सकेगा। रांची हिंसा जांच रिपोर्ट के लिए एक माह का समय। राजधानी में 10 जून को नमाज के बाद बवाल, उपद्रव, पत्थरबाजी व गोलीबारी के जांच के लिए राज्य सरकार के निर्देश पर गठित आपदा प्रबंधन विभाग के सचिव डॉक्टर अमिताभ कौशल व एडीजी अभियान संजय आनंदराव लाठकर की दो सहयोगी टीम को जांच के लिए एक महीने का वक्त चाहिए। दोनों अधिकारियों ने राज्य सरकार को संयुक्त रूप से पत्र लिखकर पूरे मामले की जांच के लिए एक महीने का वक्त मांगा है। पहले मुख्यमंत्री ने एक सप्ताह के भीतर जांच कर पूरी रिपोर्ट देने का निर्देश दिया था। एससी एसटी संबंधित 1200 केस लंबित, गजट प्रकाशित नहीं कर रही सरकार। Jharkhand में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अधिनियम में दर्ज कांडों के अनुसंधान में तेजी लाने के लिए दरोगा इंस्पेक्टर को जिम्मेदारी सौंपने के लिए पुलिस मुख्यालय प्रयासरत है। इसके लिए पुलिस मुख्यालय से राज्य सरकार को रिमाइंडर पत्र भेजा गया है और आग्रह किया गया है कि जल्द से गजट का प्रकाशन कराया जाए ताकि दरोगा व इंस्पेक्टर स्तर के पदाधिकारियों को एससी एसटी एक्ट से संबंधित लंबित कांडों के अनुसंधान की जिम्मेदारी सौंपी जा सके।
भारत बंद का कोडरमा में आंशिक असर, कई ट्रेनें रद्द। Agneepath योजना के विरोध में विभिन्न संगठनों के भारत बंद के आह्वान को लेकर कोडरमा में विशेष सतर्कता बरती जा रही है। खासकर रेलवे पर पुलिस प्रशासन की विशेष नजर है। बता दें, कोडरमा पुलिस और रेल पुलिस के जवान लगातार स्टेशन परिसर और शहरी इलाकों में दंगा निरोधक उपकरण के साथ गश्त कर रहे हैं। साथ ही लोगों से शांति बनाए रखने की अपील कर रहे हैं। सचिवालय सेवा के 600 पदाधिकारियों की जल्द होगी प्रोन्नति। सरकार जल्द ही सचिवालय सेवा के विभिन्न पदाधिकारियों को प्रोन्नति देने की तैयारी में है। जानकारी के अनुसार कार्मिक विभाग इस दिशा में तेजी से काम कर रहा है। सूत्रों के अनुसार उप सचिव, संयुक्त सचिव, अवर सचिव, प्रशाखा पदाधिकारियों को जल्द ही प्रमोशन दिया जाएगा। मुख्यमंत्री के निर्देश पर डेढ़ साल बाद सरकार ने प्रोन्नति पर लगी रोक को हटा लिया है। पहली कड़ी में राज्य प्रशासनिक सेवा के एक सौ उनतीस अधिकारियों को अनुमंडल पदाधिकारी के पद पर प्रोन्नत किया जा चुका है। अगली कड़ी में सचिवालय सेवा से जुड़े पदाधिकारियों को प्रोन्नति देने की तैयारी चल रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi news Facebook page को लाइक करना ना भूले।